Welcome to SJ Inceptions. This is the third video of Karnataka Aquarium and इस वीडियो में हम लोग दिखाएंगे आपको exotic iguanas available at the Karnataka Aquarium. तो इनके पास अभी iguanas का भी काफ़ी अच्छा स्टॉक आया हुआ है एंड ये देखिए कितने प्यारे मासूम बेबीज़ हैं एंड यहाँ पे एक थोड़ा सा बड़े साइज़ का iguana है, तो हमको इनके बारे में बताएंगे सैयद भाईजान। तो सबसे पहले भाई कौन सा दिखाएंगे आप?
भाई ये है green iguanas baby.
Babies है आपके पास?
हाँ, ये बेबीज हैं, ये हैचलिंग बेबीज हैं जो 9000 रुपीज़ का पीस है।
वाओ, ओ अच्छा,
और हमारे इंडिया में फास्ट मूविंग आप इसको बता सकते हैं because ये काफ़ी सारी क्वांटिटी में सेल हो जाता है।
ओके,
जो छोटे छोटे iguanas आते हैं बहुत ही बहुत अच्छा सेल होते हैं और ये इंडिया में ही ब्रीड हुआ स्टॉक है।
अच्छा, जी
क्योंकि इसका आप साइज़ देख सकते हैं, इतना छोटा जो साइज़ है ये अभी हैचिंग, रिसेंट हैचिंग हुआ साइज़ है।
जी जी,
अभी ये खाना खाना अभी अभी मतलब 2-3 4-5 दिन से चालू किए हैं, तो ये वैसा साइज़ है।
ओके,
और इनको मैंने यूवीबी लाइट लगा के और काफ़ी सारा ऐसा प्रोटीन्स देता हूँ मैं इनको। और हाँ, और जो इसका पाउडर आता है कैल्शियम पाउडर, तो बेबीज़ को एक कैल्शियम पाउडर देके इनको मतलब अभी ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छा है इनके लिए।
ओ जी जी, ओ
और अभी ऐसे दिखने में आपको काफ़ी अजीब दिख रहे होंगे क्योंकि काफ़ी छोटे हैं, लेकिन ये जैसे जैसे बड़े होते रहेंगे, आप मेरे शोल्डर पे देख सकते हैं, लेफ्ट हैंड शोल्डर पे ये as it is green iguana है।
जी जी, राइट, यस,
लेकिन अभी जो आप ये बड़ा iguana देख रहे हो ये उससे भी बड़ा हो जाता है green iguana.
ओ
हाँ, क्योंकि ये वाइल्ड में कलर यही मिलता है, green iguana ही मिलता है कलर वाइल्ड कॉट में।
अच्छा,
तो सेम जैसे कि अभी आप ये अल्बाइनो देख रहे हो, ये पूरा हाइब्रिड में है। हाँ, ये जेनेटिक मॉडिफाइड है।
यस, ओ वाह, ये तो भाई काफ़ी मतलब ऑन the next level दिख रहा है, बेहद यूनिक दिख रहा है because of the colour.
<laughs>
Yes. तो भाई बेबीज़ की पहले हम लोग बात कर लेते हैं। कोई अगर पहली बार रखना चाहेगा, मान लीजिए मुझे पहली बार रखना है, तो यूवीबी लाइट कितने घंटे चाहिए, खाना कितने टाइम चाहिए?
भाई 4 से 5 घंटे यूवीबी लाइट चाहिए इसको। और खाना और पानी कभी भी रखना अच्छा है पेट के सामने, because ये इनको मुंह नहीं है बात करने के लिए।
बराबर,
अगर खाना इनके सामने रहेगा, इनको जब भी मन करेगा तो ये खाना खाते रहेंगे।
ओके
और इनका जो है ये मजूरी भी इनका मेरे पास अवेलेबल में है अभी।
ओके
iguana मजूरी और टॉर्टाइज टर्टल मजूरी सभी मेरे पास अभी अवेलेबल में है।
ओके
अगर इसको मजूरी देंगे तो ये फास्ट ग्रोथ, अच्छा ग्रोथ कर लेगा और हेल्थ वाइज भी इसकी काफ़ी अच्छी कंडीशन में रहेगी।
जी, ओके। एंड ये देख सकते हैं आप यहाँ पे इस iguana का लुक, ऐसा लग रहा है कि जो वेलोसिरैप्टर है भाई जुरासिक वर्ल्ड का, पूरा वैसा उसका मुंह दिख रहा है। तो ऐसा लग रहा है कि उसको देखते हुए कि because जिस एंगल से वो देख रहा है आपके पास और कैमरा के पास में।
<laughs> ये भी पूरा डायनासोर की प्रजाति है।
सही बात है, सही बात है। Because मुझे लिटरली ऐसा फील हो रहा है कि मैं किसी मिनी वेलोसिरैप्टर को देख रहा हूँ इन iguana फॉर्म। तो मतलब काफ़ी नेचर ने, भगवान ने काफ़ी मतलब इनको सोच समझ के बनाया है तो हमको ज़रूर उसकी मतलब तारीफ़ करनी ही चाहिए।
<laughs>
तो भाई बात बैक टू the topic बात करते हैं कि यूवीबी का आपने बता दिया, खाना का बता दिया, क्योंकि अब ये छोटे हैं बड़े नहीं हैं, तो क्या ध्यान में नज़र रखते हुए इनका जो एनक्लोजर है वो बनाना चाहिए, कितना बनाना चाहिए बड़ा?
देखिए इंक्लोजर इनके लिए अभी स्टार्टिंग में 2 फुट का भी है, काफ़ी है। और इनका खाना पानी का ध्यान और यूवीबी का लाइट का ध्यान रखेंगे काफ़ी है। और अगर बाहर रख रहे हैं तो बिल्ली ऐसे कोई जानवर से बचा के रखना पड़ेगा, because इसको बिल्ली एक ही झपट में इसको निगल लेगी।
जी बराबर।
तो बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा। बच्चा जब रहता है iguana का तो बहुत ही बहुत केयरफुल रहना पड़ता है।
जी जी
तो यही बोलूँगा कस्टमर्स को और जो आपके व्यूअर्स हैं उनको भी यही बताना चाहूँगा कि जैसा इनका बिहेवियर है वो काफ़ी अच्छा है और ये काफ़ी अच्छे टेम्ड हो जाते हैं। और ये सिर्फ वेजिटेबल्स ही खाते हैं, चिकन मटन ऐसा कुछ तो खाते नहीं है। सिर्फ और सिर्फ वेजिटेबल्स फ्रूट्स डालेंगे वही खाएंगे। और ये काटेगा तो बिल्कुल नहीं, अगर काटेगा भी तो इसमें कुछ वेनम ऐसा कुछ नहीं है, because काफ़ी सारे मैंने लोगों को देखा है अंधविश्वास फैलाते हुए कि ये अगर हाथ में रखेंगे तो खून चूस लेगा, पता नहीं कैसे कैसे बातें करते हैं वो। मतलब साइंटिफिक बात आजकल है ही नहीं, ऐसे ही कॉमन बात उड़ाते उड़ाते बात बोल रहे हैं। अभी आप खुद सोचिए, अगर मैं इतने iguanas के साथ रहता हूँ, ये खून खून चूसते चूसते आज तक तो मैं रहता ही नहीं, कॉमन बात है।
बराबर। <laughs> जी सही बात है।
तो ऐसा परसों एक लेडी कस्टमर आए थे मेरे पास, वो कुछ बिचखोपड़ा या कुछ खोपड़ा बोल रहे थे इसको iguana को देख के।
जी। अच्छा अच्छा।
तो वो एक्चुअली पहली बात तो ये इंडियन ब्रीड है ही नहीं, मतलब जो भी पहले उनको दिख रहा है दिमाग में वही आता है कि इंडियन स्पीशी ही कुछ रहेगी, तो ऐसा कुछ नहीं है।
जी
इसमें काफ़ी ब्यूटीफुल एनिमल है। और अभी ज़्यादातर मैं खुद देख रहा हूँ कुत्ता बिल्ली से ज़्यादा अभी ऐसे एक्सॉटिक एनिमल्स पे काफ़ी सारे जो है हमारे कस्टमर्स व्यूअर जो भी हैं टर्न अप हो रहे हैं। Thank you बोलना चाहूँगा पहली बात मैं उनको, because इसमें मेंटेनेंस कम है। अगर जानवर घर पे रख रहे हैं तो उतना मेंटेनेंस करके मतलब नहीं है। जो भी अगर मेंटेनेंस कर रहे हैं कम मेंटेनेंस।
जी
देखिए अगर रेप्टाइल जो है वो 45 डेज 65 डेज तक भी बिना खाने और पानी के रह सकता है। तो ऐसा आइटम रखने से काफ़ी अच्छा है, because अपना काम धाम छोड़ के कुत्ते को वॉकिंग लेके जाओ या फिर उसको कुछ अलग पॉटी टाटी ये सब उठाओ, इसका ऐसा कुछ टेंशन नहीं है, बहुत ईजी मेंटेनेंस है। अगर किसी को पेट रखना है तो रेप्टाइल पे 100% जा सकते हैं और ये गारंटी मैं दे सकता हूँ। उसका मेंटेनेंस डॉग के मुकाबले सिर्फ 1% है। अगर डॉग 100% है तो सिर्फ 1% रेप्टाइल है, क्योंकि वीकली वंस अगर पाइथन को आप ले लीजिए, वीकली वंस ही उसको खाना खिलाना पड़ता है। तो काफ़ी अच्छा मेंटेनेंस है, काफ़ी ब्यूटीफुल एनिमल्स हैं और अट्रैक्टिव एनिमल्स हैं। जैसे कि रेप्टाइल्स में मेरे पास अभी ब्लैक एंड वाइट टेगू है, मॉनिटर्स हैं, काफ़ी सब वैरायटी के मॉनिटर्स हैं, काफ़ी वैरायटी के भी iguanas हैं मेरे पास। तो बहुत मुझे बहुत अच्छा लगता है रेप्टाइल्स में, because मेरे पास अभी एक एक इंक्लोजर में 100-100 पीस iguanas भी रहते हैं, तो एक ही बार में मैं खाना रखता हूँ, बहुत ब्यूटीफुल्ली खाना खाते हैं और उनका मेंटेनेंस भी मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। वीकली वंस मैं उनका इंक्लोजर क्लीन करता हूँ, because ये गंदा ज़्यादा नहीं करते हैं, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है रेप्टाइल्स के बारे में। गंदा भी बहुत कम करते हैं और खाते भी बहुत अच्छा है। जो भी जैसे कि अभी डॉग पाल रहे हैं उसको खाना देंगे तो इमीडिएटली खाना चाहिए। डॉग तो मैं मानता हूँ एक मौके से खा लेगा, कैट वगैरह तो वो खाएंगे नहीं। तो रेप्टाइल ऐसी चीज़ है कि मस्त ब्यूटीफुल एनिमल है, यही बोलना चाहूँगा मैं।
जी
इसको 100% रिजल्ट दूंगा, रेप्टाइल पालने के लिए 100% रिजल्ट है, काफ़ी अच्छा एनिमल्स रहेंगे।
जी। मुझे इंस्टाग्राम पे भी भाई हमारे काफ़ी सारे व्यूवर्स ने मैसेज किए कि हम एक्टिवली अब इंटरेस्ट लेना चाहते हैं iguana पालने में, because dogs and cats तो बहुत लोग रख रहे हैं, तो हम कुछ यूनिक पेट रखना चाहते हैं, हटके पेट रखना चाहते हैं। तो काफ़ी लोग एक्टिवली इंटरेस्ट ले रहे, काफ़ी लोगों ने मैसेज भी किया कि हमने Karnataka Aquarium से iguanas लिए, काफ़ी अच्छे से रख रहे हैं, हमको काफ़ी अच्छे से इन्होंने डिलीवरी की, प्रोवाइड करी।
हाँ
तो ऐसे काफ़ी अच्छे जेन्युइन मैसेजेस मुझे मिले हैं। एंड आपने भी अभी हाल ही में एग्जीबिशन रखा था, मेरे ख्याल से पहली बार इंडिया में एग्जॉटिक पेट का एग्जीबिशन Karnataka एक्वेरियम ने रखा था, उसमें भी आपको काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला।
हाँ
तो क्या लगता है आपको कि एग्जॉटिक पेट्स का हॉबी का बहुत अच्छा फ्यूचर है, ब्राइट फ्यूचर है इंडिया में आने वाले टाइम में?
भाई, काफ़ी अच्छा ब्राइट फ्यूचर है, because मैं आने वाले दिनों में देख रहा हूँ, जैसे कि अभी जो आए हैं दिन नहीं, बैक टू डेज में देख रहा हूँ, क्योंकि मैं पहले जो है iguana लोग देख के डरते थे, अभी उनको छूने का मन कर रहा है, तो आगे लेने का मन करेगा, उसके बाद रखने का भी मन करेगा।
जी सही बात है। जी
तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, because जब मैंने रेप्टाइल का काम शुरू किया था तो इंडिया में बस गिने चुने लोग, मैक्स टू मैक्स मेरे 2 कस्टमर रहे होंगे, तो मैंने उनसे शुरू किया था रेप्टाइल सेल करना।
सही बात है। सही बात है। जी जी जी
तो अभी के डेट में आप खुद देख सकते हैं मेरे पास काफ़ी सारे रेप्टाइल्स आते हैं जाते हैं, आते बहुत सारे मेरे पास ब्रीड भी होते हैं।
जी
तो ऐसे अभी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, because मैं अभी, आप भी देखे होंगे वो वीडियो मेरा मेरे चैनल पे एग्जॉटिक एंड अवेयरनेस रखा था मैं कि उनके बारे में जो भी गलत फैमिली है वो सब आपके दिमाग से कचरा जो है वो निकालो।
जी
एग्जॉटिक एनिमल बैंड नहीं है इंडिया में और इनको हम लोग रख सकते हैं, एज अ पेट भी रख सकते हैं। Because मैंने यूएस वगैरह के वीडियोस जो है वो देखा था मैंने, तो उसी हिसाब से मैंने अभी अवेयरनेस प्रोग्राम्स चालू किया है। एग्जॉटिक, काफ़ी एग्जॉटिक एनिमल्स में सभी गवर्नमेंट स्कूल हो, प्राइवेट स्कूल हो, प्राइवेट कॉलेजेस हो, गवर्नमेंट कॉलेजेस हो, तो सभी जगह मैं स्टूडेंट्स को इसके बारे में एक्सप्लेनेशन दूंगा और एनिमल एजुकेशन भी दूंगा इनके बारे में, और एनिमल ट्रेनिंग भी दूंगा, उनको हैंडलिंग कैसे करते हैं, स्नेक रेस्क्यू कैसे करते हैं, तो वगैरह वगैरह सब मैं चीज़ थोड़ी थोड़ी देर मतलब प्लान कर रहा हूँ अभी। तो सब चीज़ मैं अभी लेके आऊँगा इंडिया में। और पहली बार इंडिया में मैंने अवेयरनेस प्रोग्राम रखा है। काफ़ी सारे लोग जो एग्जॉटिक पालते हैं और काफ़ी सारे लोग इसको देख के बहुत ही मतलब मन से मुझे दुआ दी है कि अल्लाह आपको ऐसे ही ज़िंदगी में आपको बढ़ाते रहे। तो thank you उन सभी को जो भी मेरे दिल से मुझे मानते हैं कि हाँ सही में ये कुछ अच्छा कर रहा है, तो उनको मैं फिर से thank you बोलना चाहूँगा।
जी जी
Because मैं कमेंट पढ़ के ही जो है वो आगे बढ़ता हूँ। काफ़ी सारे लोग नेगेटिव कमेंट, पॉजिटिव कमेंट दोनों करते हैं, तो उन दोनों को मद्देनज़र रखते हुए उसके ऊपर प्लान करते हैं। तो अभी अवेयरनेस प्रोग्राम भी चालू किया है, अगर कोई हमारे साथ ज्वाइन करना चाहता है एज अ वॉलंटियर तो भी हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम लोग सभी का कांटेक्ट लिख के अलग से रख रहे हैं, तो अब वॉलंटियर्स की ज़रूरत पड़ेगी तो हम कॉल करेंगे।
जी, बहुत अच्छा लगा जानकर। एंड ऑनेस्टली ऊपर वाले से मैं यही दुआ करता हूँ कि आपने ये जो अवेयरनेस प्रोग्राम शुरू किया ये आप और आगे लेकर जाए और यही एग्जॉटिक पेट हॉबी जो है आप इंडिया में काफ़ी ऊंचे लेवल पर लेके जाए। एंड मुझे ये I am sure कि ये जाएगी because जिस तरह से आप पेट्स दिखा रहे हो, शोकेस कर रहे हो पहली बार मेरे ख्याल से, एंड जैसे कि आपने कहा कि 2 कस्टमर्स से आपने शुरू किया and today you are having one of the leading exotic pet shops in India. तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे आपकी तरक्की जानकर और ये जो आपने अवेयरनेस प्रोग्राम शुरू किए है तो मैं ज़रूर दुआ करूँगा कि आप और इसे आगे लेकर जाए और पूरे इंडिया में इसे फैलाए ताकि लोग इनसे डरे नहीं बल्कि इनसे और प्यार करें जैसे वो डॉग्स एंड कैट्स के साथ करते हैं।
सही
जी, बैक टू the topic, इनकी प्राइसेस बता दीजिए।
बात। देखिए ये green iguana बेबीज जो है ये 9000 रुपीज़ पर पीस है।
ओके
और इसमें अगर सेम साइज़ में ब्लू कलर iguana आ जाएगा तो 25,000 रुपीज़ है। और इसी साइज़ में अगर albino आ जाएगा तो ये आपको पड़ जाएगा 55,000 रुपीज़ इसी साइज़ का।
जी,
और जो आप मेरे शोल्डर पे देख रहे हैं ये iguana आके 65,000 रुपीज़ का पीस है, क्योंकि ये काफ़ी सारा बड़ा है, ऑलमोस्ट 1 ईयर के करीब है।
ओके जी,
और आप लेफ्ट शोल्डर पे देख सकते हैं जो ये green iguana ये है 25,000 रुपीज़ पर पीस, और ये भी ऑलमोस्ट 1 साल का है।
ओके
और जो ये आप देख रहे हैं ऑलमोस्ट 2 मंथ्स के हैं, क्योंकि ये अभी खाना खाना चालू किए हैं तो अभी ऑलमोस्ट 2 मंथ्स के हैं।
okay
और इसका जो भी मजदूरी वगैरह है ये भी मेरे पास मिल जाएगा।
okay, alright. So ये थे प्यारे प्यारे iguanas एट Karnataka Aquarium. इन दिए गए नंबर्स के ऊपर आप इनको कांटेक्ट कर सकते हो अगर आपको कोई भी अन्य इंक्वायरीज करनी है तो। Thank you so much for watching and have wonderful day ahead.